नमस्कार, स्वागत है आप सभी का LIVE10NEWS में और आपके साथ मैं हूं तनु। सिवान में न्यायाधीश रामायण राम की अदालत ने हत्याकांड के एक मामले की सुनवाई के बाद छह आरोपियों को दोषित पाते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही आरोपितों पर अर्थदंड भी लगाया है। कोर्ट सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार वारदात 13 अक्टूबर 2019 की शाम 6 बजे की है। वारदात के संबंध में मुफलिस थाना क्षेत्र के बरहन गोपाल गांव की सलमा खातून ने स्थानीय थाने में एफआईआर दर्ज कराकर बिंदुसार हमीद गांव के अनिल कुमार महतो, संतोष कुमार महतो, राजू श्रीवास्तव, शमशाद अली, अरविंद कुमार महतो और जितेंद्र यादव को आरोपित किया था। एफआईआर में कहा था कि मेरे बेटे इसराइल को बुलाकर आरोपी ले गए। इसके बाद सभी ने उसके साथ मारपीट की और उसकी हत्या कर दी। कोर्ट ने कोर्ट में सुनवाई के बाद सभी आरोपितों को दोषी पाते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही पच्चीस पच्चीस हजार रुपए का अर्थदंड भी लगाया है। अभियोजन की ओर से लोक अभियोजक हरिंद्र सिंह वो अपर लोक अभियोजक रविंद्रनाथ शर्मा ने बहस किया था। वहीं बचाव पक्ष की ओर से अधिवक्ता सुधामा ठाकुर, रजनी रंजन त्रिवेदी और मनोज कुमार सिंह ने बहस में भाग लिया। ऐसी तमाम ताजा खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहे LIVE10NEWS के साथ।